Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, जो तुम हर एक पर विश्वास कर लेते हो, भरोसा कर लेते हो, इतनी जल्दी अंधविश्वास करते हो कि हाँ जो भी वो कह रहा है सौ प्रतिशत सही ही होगा, और बहुत जल्द लोगों की बातों में भी आ जाते हो। अपने आसपास के लोगों पर विश्वास करने से पहले उनके आचरण, उनके स्वभाव पर भी अपनी एक नज़र डाल देना, तभी भरोसा करना उन पर। और भविष्य में कभी भी मित्र बनाओ तो बहुत सोच समझ कर बनाना, यूं ही सब पर एकदम से भरोसा मत कर लिया करो। ये कोई समझदारी नहीं है मेरे बच्चे, ये तुम्हारी नादानी है। इसलिए जो परिस्थिति, व्यक्ति या हालात तुम्हें ईर्ष्या करना, द्वेष करना, नफरत, गलत बातें सिखाए, वहां से खुद को दूर हटा लिया करो। यदि तुम खुद को इन सब भावों से दूर रख पाए तो यही तुम्हारी असली भक्ति होगी, तुम्हारी मुझ पर श्रद्धा होगी, यही तुम्हारी जीत भी होगी। और मैं ये भी जानता हूँ कि तुम्हारा मन आजकल क्यों परेशान रहता है, कि तुमने कुछ गलत करा भी नहीं है, फिर भी लोग तुम्हारा अपमान कर रहे हैं, तुम्हारी बेइज्जती कर रहे हैं, पीठ पीछे तुम्हारी निंदा करते रहते हैं। और जो निंदा करते हैं, निंदा करने वालों का वो लोग दूसरे लोग साथ भी दे रहे हैं, तुम्हारा कोई साथ नहीं देता। मैं ये एक बात बता देता हूँ सभी के लिए कि जो लोग निंदा करने वालों का साथ देते हैं, उनका प्रोत्साहन करते हैं, वो और भी ज़्यादा पाप के भागीदारी होते हैं। गलत लोगों का और गलत बातों का साथ देना ये और भी बड़ा पाप है, ये समाज के लिए हानिकारक भी है। इससे पाप बढ़ता रहेगा और समाज दूषित होता रहेगा, दुष्ट लोगों की जनसंख्या बढ़ती रहेगी और इससे समाज कभी भी प्रगति की ओर आगे नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि सब ईर्ष्या द्वेष के कारण ही एक दूसरे को नीचे गिराने की कोशिश करते रहेंगे। और तुम इन सब व्यर्थ की बातों पर ध्यान बिल्कुल भी मत दिया करो। तुम अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित रहो। तुमने कहाँ जाना है, क्या करना है जिंदगी में, तुम उसके बारे में सोचो। ये सब व्यर्थ की बातें हैं, ये सब व्यर्थ के लोग हैं, इनसे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। और हाँ, अगर तुम सही हो, तुम्हें किसी को कुछ साबित करने या बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ और ये मेरा ही कर्तव्य है कि मैं हमेशा तुम्हें जीवन में सही मार्ग दिखाता चला जाऊँ और तुम्हारा हाथ थामे रहूँ। मुझे बाकियों से और कोई मतलब नहीं है, क्योंकि तुम मेरे प्रिय बच्चे हो और ये मेरा दायित्व है कि तुम्हें सही रास्ता दिखाता चला जाऊँ ज़िंदगी में। और तुम कभी-कभी अपने आप को कोसते क्यों हो? क्या लगता है तुम्हें कि तुम्हें तुम भाग्यशाली नहीं हो, तुम्हारे पास कुछ नहीं है, ऐसा क्यों सोचते हो? बहुत सोचते हो ना आजकल ये बातें, मत सोचा करो।
क्योंकि तुम बहुत भाग्यशाली हो, तुम ज़रूरत से ज़्यादा किस्मत वाले हो। तुम्हारे सर पर क्या छत नहीं है? पहनने को कपड़े हैं ना? खाने को अच्छा खाना खा रहे हो, पीने के लिए साफ पानी है तुम्हारे पास। तुम खड़े हो पाते हो, बैठ पाते हो, चल फिर सकते हो, फिर भी तुम खुद को अभागा क्यों समझते हो मेरे बच्चे? ऐसा स्वयं के लिए सोचना बिल्कुल छोड़ दो। जितना तुम जीवन में नकारात्मक सोचोगे उतना ही तुम्हारे साथ गलत भी होता है, इसलिए हमेशा सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। मैं जानता हूँ कुछ व्यक्तियों के कारण तुम्हारा मनोबल टूट रहा है, टूट चुका है, लेकिन जिसे जो कहना है करना है, करने दो, कहने दो। तुम खुद के लिए तो भाग्यशाली हो ही, बल्कि औरों के लिए भी हो। तुम किसी के लिए भी खुद का मनोबल मत टूटने दो। अपने ऊपर और अपने साईं पर भरोसा रखा करो। तुमने तो अकेले ही सब जिम्मेदारियां निभाई हैं, तुम जैसा कोई भी नहीं है। तुम जैसी जिम्मेदारी कर्तव्य कोई भी नहीं निभा सकता। तुमने बेखूबी से अपना कार्य करा है और मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। कभी भी जिंदगी में किसी भी भय से नहीं जीनी चाहिए। वो परमात्मा मैं तुम्हारी रखवाली के लिए ही यहाँ बैठा हूँ। तुम्हें किस चीज़ का भय है? किस चीज़ की इतनी चिंता लगाए बैठे हो? मैं यहाँ तक लेकर आया हूँ और आगे भी तुम्हें लेकर जाऊँगा। क्यों तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है क्या? क्या तुम्हारा विश्वास अब डामाडोल होने लगा है? इस भक्ति की नाव को श्रद्धा और सबूरी नाम के चप्पुओं से ही चलाना होगा तुम्हें, वरना ये नाव डूबने का खतरा रहता है। जितना तुम श्रद्धा सबूरी नाम के चप्पू को चलाते रहोगे जीवन में, उतनी ही तुम्हारी भक्ति की नाव आगे बढ़ती रहेगी और तुम्हारी नाव जो है कभी भी डूबेगी नहीं। बस मुझ पर भरोसा रखो, मैं तुम्हारे लिए ही काम कर रहा हूँ। खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।